कोरोना के खिलाफ जारी जंग में उत्तर प्रदेश से अब राहत भरी खबर सामने आ रही है। उत्तर प्रदेश के छह जिले जहां पे कोरोना के मरीज थे, वो छह जिले अब पूरे तरीके से कोरोना मुक्त हो गए हैं। अगर बात करें तो pratapgadh, prayagraj, lakhimpur khiri, pilibheet, hathras और maharajganj, ये वो छह जिले हैं जहां पे कोरोना के मरीज थे। उनकी उनको अब डिस्चार्ज कर दिया गया। अगर डिस्चार्ज करने की प्रक्रिया की बात करें, जहां कोरोना के मरीज होते हैं उनको डिस्चार्ज करने के पहले दो उनका टेस्ट किया जाता है। अगर दोनों टेस्ट निगेटिव आता है तो एहतियातन के तौर पर डिस्चार्ज करने से पहले एक और टेस्ट कराया जाता है कोरोना का, उसमें भी वो सारे मरीज निगेटिव पाए गए, जिसके बाद से ये छः जिले पूरे तरीके से कोरोना मुक्त हो गए। अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में अब तक उनचास ऐसे जिले थे जहाँ पर कोरोना संक्रमण के मरीज थे, लेकिन छः जिले खत्म हो गए हैं, कोरोना मुक्त हो गए हैं पूरे तरीके से। तो अब टोटल चौवालीस ऐसे जिले हैं जहां अभी भी उत्तर प्रदेश के अंदर में कोरोना के मरीज हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री लगातार कोरोना को लेकर के खुद फीडबैक ले रहे हैं। प्रतिदिन वो टीम इलेवन के अधिकारियों के साथ अब लखनऊ सीएम आवास में बैठक करते हैं और जो जिलों से फीडबैक आता है उसके ऊपर में वो अपने दिशा निर्देश देते हैं। जिला स्तर पर अधिकारियों को काम करने के लिए लगातार ऊपर से आदेश आता है। यही वजह है कि लगातार उत्तर प्रदेश में जो कोरोना का मामला बढ़ रहा था उस पर थोड़ी सी लगाम लगती हुई नजर आ रही है और छः जिले पूरे तरीके से कोरोना मुक्त हो गए। अगर उत्तर प्रदेश के पूरे मरीजों की संख्या की बात करें तो इस समय लगभग नौ सौ छप्पन मरीजों की संख्या उत्तर प्रदेश में है। लेकिन जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में yogi aditynath के निर्देश पे जिला स्तर के अधिकारियों की टीम काम कर रही है, कहीं ना कहीं कोरोना पर लगाम लगता हुआ दिख रहा है। यही वजह है कि छह जिले पूरे तरीके से कोरोना मुक्त हो गए हैं और इस समय और भी लगातार ऐसे रिजल्ट सामने आ रहे हैं। आज एक, कई ऐसे जगहों से रिजल्ट सामने आए हैं जहां पे मरीजों का निगेटिव टेस्ट आया है, निगेटिव रिजल्ट आया है सामने। तो इस तरीके से अब राहत भरी खबर पूरे देश में उत्तर प्रदेश से आना शुरू हो गई है। पूरे देश में अब तक कहीं इस तरीके से राहत भरी खबर नहीं आ रही थी। अगर बात की जाए pilibheet को, सबसे पहले pilibheet जो है जहां पे दो कोरोना के मरीज थे, वहां से वो pilibheet के मरीज सबसे पहले ठीक हुए। यही वजह था कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने भी अधिकारियों के साथ बैठक करके पूरे जिले में pilibheet मॉडल को अपनाने के लिए लोगों को कहा था, अधिकारियों को निर्देशित किया था, क्योंकि सबसे पहले pilibheet ये एक ऐसा जिला था जो कोरोना पर लगाम लगाया था और कोरोना मुक्त हुआ था। तो अब उत्तर प्रदेश से राहत भरी खबर आ रही, सामने आ रही है। उम्मीद है कि इसी तरह से देश के और राज्यों से भी राहत भरी खबर सामने आएगी और कोरोना के खिलाफ ये जो जारी जंग है ये जल्दी जल्द से जल्द इस पर लगाम लगेगा।